हेलो गाईज मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूटूब चैनल ट्राइटू ट्राविल में हज तारीखे 29 जून 2023 और आज हम सुबह सुबह निकल चुके हैं डाकोर के लिए डाकोर में रंचोर जी का मंदिर है अभी हम जिस हाइवे पर चट रहे हैं यह हाइवे एनेज 47 है जो एमदावाद से इंदोर कर जाता है हाइवे वैसे साही है लेकिन थोड़ा के एक जगाओ पर थोड़ा थोड़ा खराब हो चुका है इंदोर है यहां से 376 किलोमीटर दाहोद है 200 किलोमीटर और गोदरा है 110 किलोमीटर डाकोर जी मेरे घर से 80 किलोमीटर दूर है और डाकोर जी खेडा डिस्टिक में पड़ता है डाकोर जी जाने के लिए आपको सरकारी बसिस मिल जाएंगी टेक्सी मिल जाएंगी और प्राइवेट बसिस भी मिलती है पर वो कभी-कभी प्रजब बोधरा 80 किलोमेटर एंदर 345 साड़े आड़ बजे के करीब में पहुँच चुका था उसके बाद मैंने 9 बजे आरती वगेर अटेंड की वहाँ पर और फिर दर्सन किये मोबाइल अलाउड नहीं है वहाँ पर इसलिए अंदर का सुटिंग नहीं किया मैंने कुछ भी भीर देख सकते हो आप कापी थी दोस्तो जो आप अभी लेक देख रहे हैं इस लेक को गोमती लेक के नाम से जाना जाता है यहाँ लेक 522 एकड़ भूमी में फेली हुई है इसका नाम द्वारका की नधी गोमती के नाम पर रखा गया है उसके बाद मैं अपने नेक्स टेस्टिनेशन की और निकल चुका था गलतेस्वर वहां जाने के लिए रस्ते में थोड़ा ओफ्रेडिंग भी करना पड़ा आप देख सकते हो करीबन तीन किलोमीटर के ऐसे रस्ते के बाद फिर मैंजे एक हाइवे मिल जाता है फिर करीबन बाइस किलोमीटर रोड चलाया फिर मैं गलतेस्वर पहुंच चुका था गलतेस्वर पहुंचने के बाद मैंने वहां दर्सन किये वीडियोस भी बनाए करीबन बनाए अभी जो यह आप देख रहे हैं यह गलते सुर महादियों का मंदिर है जो महिसागर नदी के पास पटट पर बना हुआ है यह महिसागर नदी है आप गलते सुर महादियों से निकल चुके हैं प्रेन आई ती ते रुपना पड़ा प्रेन निकल चुकी है अब हम भी निकलते हैं बस यहां से जो है न हम अब लेपट लेंगे और फिर से वह हाइवे कनेक करेंगे जिससे हम तुबह आये हैं यहां आज के हमारी तीसरी डेक्टिणेशन है तुवा तिमबा कुंड यह चूआ तिमबा कुंड देख रहे हैं तुवा तिमबा कुंड है यहाँ पर जो यह आप देख रहे हो यहाँ पर एक दम गरम पानी निकलता है और यह गरम पानी से अगर आपको कोई भी चंबडी रोग है उस पर डाल कर अगर आप नहा लेते हो ना तो आपको वो चंबडी रोग समाप्त हो जाता है ऐसा कहना है यहाँ के लोगों का और यह से करीबन 10 किलो मीटर पहले पड़ता है इंदर वाले हाइवे पे और देखो यहां पर लोग नहां भी रहें अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक सेड एंड सब्सक्राइब जरूर करें और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में